क्या आप पीले दातों की वज़े से मुस्कराने में शर्माते हैं? पीले दात होने के कई कारण होते हैं जैसे दातों की सफाई अच्छे से ना होना, रोस चाय, कॉफी या कोला पीना अब हम ले आए हैं पाच तरीके जिससे आप खर बैठे अपने दातों को चमका सकते हैं चाय और कॉफी बड़ी आसानी से आपके शर्मंदिगी का कारण बन सकते हैं तो अगर आपको चाय या कॉफी पसंद है तो ये हैक आप ही के लिए है पेकिंग सोडा आसानी से डाग मिटाता है और हाइड्रोजन पेरोकसाइड बाक्टीरिया को खतम करता है दोनों को मिलाकर अपने जरूरत के अनुसार पेस्ट बनाए इन दोनों का मेल तुरंथ ही आपके दातों को चमकाने में मदद करेगा और आप अपनी पसंदिदा ड्रिंक बिना डरे पी सकते है ये जादूई सामगरी लगबग हर चीज़ पर दाग छोड़ देती है पर फिक्र ना करे इससे आपके दात खराब नहीं होंगे बलकि ये दातों को सफेद और चमकदार बनाएगी एक सामगरी और बहुत सारे लाब है ना बढ़िया बस एक गीला ब्रश हल्दी में डुबोए और ब्रश करे पाउडर को दो मिनिट तक रहने दे और फिर पानी से रिंस करे इसके बाद अगर आप चाहे तो रेगिलर टूथ पेस्ट इस्तमाल कर सकते है और आपको मिलेंगे साफ और सफेद दाथ बस कुछ मिन्टों में केली खाने के फाइदे बहुत है लेकिन इसके चिलके को फेके नहीं इसका चिलका आपको दाथ सफेद करने में काम आ सकता है तो एक चिलका ले और छोटी-छोटी तुकडे काट ले ताकि इस्तमाल करने में आसानी हो और इसे अपने दातों पर रगड़े इसे तीन से पाच मिनिट तक रहने दे उसके बाद ब्रश कर ले अगर आपको स्ट्रॉबरीज पसंद है तो ये हैक आपको बेहत पसंद आएगा पके हुए स्ट्रॉबरीज मालिक असिट से भरपूर होते है जो दातों को चमकाते हुए प्लाक से बचाते है इस हैक के लिए पके हुए स्ट्रॉबरीज को मैश करे अपना टूद प्रश उसमें डुबाए और एक मिनिट तक उससे ब्रश करे उसके बाद पानी से रिंस कर ले ये हैक आपके दातों को दो हफ़तों में सफेद कर देगा ये है किफायती और घर में बने टीथ वाइटनिंग स्ट्रिप्स बनाने का तरीका इसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी बेकिंग सोडा टूद पेस्ट का एक स्क्वीज आधा चमच नीबू का रस और थोड़ा सा नारियल तेल और सब कुछ अच्छे से मिक्स कर ले ये पेस्ट अलुमिनियूम फॉइल के तुकडे पर लगाए और वो फॉइल अपने दातों पर राप कर ले पाच मिनिट तक लगे रहने दे और पेश है साफ, चमकतार और सफेद दात चंद मिंटों में इन हैक्स को इस्तिमाल करे और अब मुस्कुराने से पहले आपको कभी भी सोचना नहीं पड़ेगा अंतिल नेक्स ताम स्टून और स्टे ग्लमर्स